जय हो श्री अमरनाथ बाबा की, जय हो भोलेनाथ बाबा की। मैं आज अमरनाथ यात्रा से जुड़ी बड़ी और महत्तम जानकारी लेकर आया हूं, जो श्रद्धालु के समय के साथ जुड़ी हुई है। आप अगर 2022 में श्री अमरनाथ यात्रा करना चाहते हैं तो आपको निर्धारित समय पर भगवती नगर से होकर कश्मीर घाटी की तरफ जाना होगा। आपने अगर जरा सी भी लेट की तो आपको घाटी की तरफ रवाना नहीं किया जाएगा, क्योंकि ये निर्देश सुरक्षा कर्मी की ओर से आपकी सुरक्षा के लिए जारी किए हुए हैं। तो बने रहें वीडियो पर, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बड़े काम का है। दोस्तों, जैसे कि आप सबको पता है कि 2022 की श्री अमरनाथ यात्रा 30 जून से पूरी श्रद्धा और लगन के साथ शुरू होने जा रही है और इसका समापन 11 अगस्त को होगा। आप चाहे तो www.shriamarnathjishrine.com की साइट पर जाकर इसकी ऑनलाइन बुकिंग भी करवा सकते हैं। आप चाहें तो ऑनलाइन और ऑफलाइन भी बुकिंग करवा सकते हैं, पर इस साल ज़्यादातर लोग ऑनलाइन ही बुकिंग करवा रहे हैं। आपने भी अगर ऑनलाइन बुकिंग करवाई है और अंडर प्रोसेसिंग में है तो 24 से 48 घंटों में प्रोसेसिंग ख़त्म हो जाएगी। 2022 की श्री अमरनाथ यात्रा में समय की बड़ी पाबंदी रहने वाली है। सुरक्षा कर्मियों के निर्देश के अनुसार आपको अपनी यात्रा को ख़त्म करना होगा। श्रद्धालु की सेफ्टी के लिए कश्मीर घाटी से निकलने वाले हर बैच पे GPS navigation chip लगेगी, जिससे कि आपकी बैच को सुरक्षा बल ट्रैक कर सके और श्रद्धालु को और भी सुरक्षा मिल सके। साथों साथ यात्रीगण को ये भी बता दें कि यात्रा के दौरान गर्म कपड़े साथ में जरूर ले लें, क्योंकि श्री बाबा अमरनाथ यात्रा के दौरान आपको ठंड का सामना करना पड़ सकता है। ये तो हुई सुरक्षा की बातें। अब श्री बाबा अमरनाथ दर्शन की कुछ झलकें मैं अपने व्यूअर के साथ शेयर करना चाहूँगा, तो आप भी मेरे साथ कर ले श्री बाबा जी के दर्शन। लेकिन इससे पहले आप अगर नए हैं मेरे वीडियो पे तो सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और पास ही में पड़ा बेल आइकन को भी पुश कर लीजिए। दरअसल ये शीशा अमरनाथ ट्रस्ट ने इसी साल लगवाया है। पहले यहाँ पर झाल बिछी रहती थी, जिससे श्रद्धालुओं को तकलीफ होती थी बर्फीले बाबा के दर्शन करने में, लेकिन अब इस साल आप बिल्कुल अच्छी तरह से बाबा जी के दर्शन कर सकते हैं। ये जो आपको बर्फीले बाबा के दर्शन हो रहे हैं वो तकरीबन 18 फीट ऊंची है। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। लो भाई लो, कर लो बाबा जी के दर्शन। मैं तो धन्य हो गया बाबा जी के चरणों में आके। ये जो आप बाबा अमरनाथ जी के दर्शन कर रहे हैं वो 2022 के दर्शन हैं, जो सबसे पहले आपको मेरी चैनल पे दिखाए जा रहे हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा, और अगर अच्छा लगा तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और नए हो हमारी चैनल पे तो ज़रूर सब्सक्राइब करें।